class 12 biology chapter 3 जनन स्वास्थ्य या रिप्रोडक्टिव हेल्थ का पार्ट वन लेकर के आए हैं। पार्ट वन में सबसे पहले जनन स्वास्थ्य की परिभाषा को समझा देते हैं, यानी जनन स्वास्थ्य या रिप्रोडक्टिव हेल्थ क्या होती है। तो जनन के सभी पहलुओं सहित शारीरिक, भावनात्मक, व्यवहारिक तथा सामाजिक रूप से स्वस्थ रहना ही जनन स्वास्थ्य है। मतलब जनन के जितने भी पहलू होते हैं, जनन के सभी पहलुओं सहित संपूर्ण स्वास्थ्य ही जनन स्वास्थ्य है। क्या परिभाषा होगी? जनन के सभी पहलुओं सहित संपूर्ण स्वास्थ्य, इसको संपूर्ण स्वास्थ्य आप कह सकते हैं। संपूर्ण स्वास्थ्य के अंतर्गत शारीरिक, भावनात्मक, व्यवहारिक और सामाजिक सामाजिक रूप से स्वस्थ हो तो संपूर्ण स्वास्थ्य कहलाता है। तो संपूर्ण स्वास्थ्य ही क्या कहलाता है? जनन स्वास्थ्य कहलाता है। अथवा इसको हम कह सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति है, कोई भी व्यक्ति है, वो व्यक्ति उसके जननांग जो हैं शारीरिक रूप से, शारीरिक रूप से और क्रियात्मक रूप से, यानी कार्य कर रहे हो, शारीरिक व क्रियात्मक रूप से सामान्य हो, नॉर्मल हो, नॉर्मल या सामान्य हो, तो उसे ही क्या कहा जाता है? जनन स्वास्थ्य कहा जाता है। मतलब जब किसी व्यक्ति के जननांग शारीरिक और क्रियात्मक रूप से सामान्य हो अथवा नॉर्मल हो तो उसे ही जनन स्वास्थ्य या रिप्रोडक्टिव हेल्थ कहा जाता है। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है STD. STD क्या है? तो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज, या हिंदी में कहते हैं यौन संचारित रोग, यौन संचारित रोग कहा जाता है। अब ये यौन संचारित रोग क्या होता है? यानी कि मैथुन के समय, परिभाषा इसकी क्या बताएंगे? मैथुन के समय, मैथुन के समय यौन संबंधों से, यौन संबंधों से एक व्यक्ति से, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में, दूसरे व्यक्ति में संचारित होने वाले रोग, संचारित होने वाले रोग STD रोग कहलाते हैं। STD यानी यौन संचारित रोग कहलाते हैं, यौन संचारित रोग या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज कहलाती है, या रजित रोग भी कहा जाता है, रजित रोग भी इसे ही कहा जाता है। याद रखेंगे, अंग्रेजी में रजित रोग को वेनेरल डिसीज कहते हैं, वेनेरल डिसीज कहा जाता है। तो इतने सारे रोग हैं, यानी कि जैसे कोई दो व्यक्ति हैं, दो दंपत्ति हैं तो दोनों दंपतियों में जो मैथुन क्रिया होती है, मैथुन क्रिया के समय यौन संबंधों से इस व्यक्ति में कोई रोग है तो इस व्यक्ति में हो जाए तो उसे ही यौन संचारित रोग कहते हैं। यानी मैथुन क्रिया के समय यौन संबंधों द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचारित होने वाले रोग ही STD रोग या यौन संचारित रोग या रजित रोग या वेनरल डिसीज कहलाते हैं। अब ये STD रोग कौन कौन से होते हैं? STD रोग हैं ये कौन कौन से होते हैं? तो कुछ प्रमुख STD रोगों को आपको हम बता देते हैं कि कौन कौन से होते हैं। जल्दी से कुछ प्रमुख STD रोगों के बारे में जान लेते हैं। देखिए, पहला है सुजाक, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। दूसरा है उपदंश, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। और आप जननांगों की हर्पीज बता सकते हैं, जननांगों की हर्पीज, और जननांगों के मस्से बता सकते हैं, जननांगों के मस्से, ट्राइकोमोनिएसिस, अगला आप ट्राइकोमोनिएसिस। तो इस तरह से ये क्या है, यौन संचारित रोगों के उदाहरण हैं, यौन संचारित रोग हैं। अगर सुजाक की बात की जाए तो सुजाक को अंग्रेजी में गोनोरिया भी कहा जाता है, गोनोरिया भी सुजाक को कहते हैं। सुजाक क्या है? गोनोरिया भी इसे कहते हैं। और आपको बता दें ये जीवाणु जनित रोग है, जीवाणु से होता है या बैक्टीरियल डिसीज है, बैक्टीरियल डिसीज। सुजाक क्या है या गोनोरिया क्या है? जीवाणु से होने वाला रोग होता है या बैक्टीरियल डिसीज होती है। और पुरुषों का जो मूत्र मार्ग होता है, इसमें होता क्या है, तो पुरुषों के मूत्र मार्ग में, मूत्र मार्ग में जलन होती है। और जो शिश्न मुंड होता है, जो शिश्न मुंड आगे का होता है, शिश्न मुंड पर पीले हरे रंग का पदार्थ, पीले हरे रंग का पदार्थ जमने लगता है और इसमें एंटीबायोटिक लेने पर हेल्प मिलती है, एंटीबायोटिक दवाओं से हेल्प मिलती है। तो सुजाक जीवाणु जनित रोग है या बैक्टीरियल डिसीज है और ये इसे गोनोरिया भी कहा जाता है और ये मूत्र मार्ग में जलन करता है, एंटीबायोटिक्स इसमें लाभ होता है। अगर उपदंश की बात की जाए तो उपदंश को अंग्रेजी में सिफिलिस भी कहा जाता है। उपदंश को क्या कहते हैं? सिफिलिस भी कहते हैं। यहां पर आपको बता दें जो सुजाक रोग है किस जीवाणु से होता है, ये भी पूछ लेते हैं। जीवाणु का नाम बताइए, तो नर्सेरिया, नर्सेरिया गोनोरियाई, ये जीवाणु का नाम जरूर याद रखेंगे। नर्सेरिया गोनोरियाई नामक जीवाणु से सुजाक या गोनोरिया नामक रोग हो जाता है। यह रोग कैसा है? STD रोग है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज है, या यौन संचरित रोग होता है। जीवाणु जनित रोग है, किस जीवाणु से होता है? तो नर्सेरिया गोनोरियाई से। फिर उपदंश या सिफिलिस, तो ये भी जीवाणु जनित रोग है, ये भी जीवाणु से होता है। और अगर पूछा जाए किस जीवाणु से होता है, तो ट्रेपोनेमा पैलिडम, पैलिडम, ट्रेपोनेमा पैलिडम नामक जीवाणु से हो जाता है। जो उपदंश है अथवा सिफिलिस है, ये ट्रेपोनेमा पैलिडम नामक जीवाणु से हो जाता है। देखिए पहले समझ लीजिए, इसके बाद परीक्षा में इसको कैसे लिखेंगे, लिखना भी आपको बताएंगे। इसमें क्या होता है, जो शिश्न होता है, शिश्न पर लाल रंग के दाने पड़ जाते हैं, लाल रंग के दाने पड़ जाते हैं और कुछ सप्ताह में ठीक होने लगते हैं। ऐसे ही जो स्त्रियां होती हैं, स्त्रियों की योनि में भी बिल्कुल लाल रंग के दाने वैसे ही पड़ जाते हैं। और एक से छह सप्ताह की अगर बात की जाए तो शरीर पर चकते भी पड़ने लगते हैं। अगर इलाज ना किया जाए तो दिमाग तक पहुंच जाता है और लकवा भी मार जाता है। पेनिसिलिन, इसमें पेनिसिलिन से लाभ होता है। फिर अगर जननांगों के हर्पीज की बात की जाए तो ये वायरस से होने वाला रोग है, विषाणु जनित रोग है, विषाणु से होता है जननांगों की जो हर्पीज होती है। और किस वायरस से पूछा जाए तो सिम्प्लेक्स, सिम्प्लेक्स, सिम्प्लेक्स वायरस से हो जाता है। ये जननांगों की जो हर्पीज है सिम्प्लेक्स वायरस से हो जाता है। और इसमें योनि में छाले पड़ जाते हैं, योनि में छाले पड़ जाते हैं और दर्द भी होता है। और एक दवा आती है एमाइलोवीर, एमाइलोवीर नामक दवा से इसमें राहत होती है। अगर जननांगों के मस्से की बात की जाए तो जननांगों के मस्से ये भी वायरस से होने वाली डिसीज है, विषाणु से होने वाला रोग है, वायरल डिसीज है या विषाणु से हो जाता है। और कैसा है, STD रोग है, विषाणु से होता है या फिर वायरस से होता है। और आपको बता दें एचपीवी, एचपीवी नामक विषाणु से हो जाता है, human papilloma virus, human papilloma virus से यह रोग हो जाता है। और इसमें स्त्रियों की जो योनि होती है, योनि व जो सर्विक्स होता है, योनि व सर्विक्स भाग से मस्से बन जाते हैं और ये मस्से बाद में कैंसर में बदल सकते हैं। लेजर सर्जरी या इंटरफेरॉन के माध्यम से इसका इलाज किया जाता है। और जो अगला रोग मैंने बताया था ट्राइकोमोनिएसिस, ट्राइकोमोनिएसिस ये भी STD ही रोग होता है ट्राइकोमोनिएसिस, और ये प्रोटोजोआ से होता है, प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाला रोग। कौन सा प्रोटोजोआ पूछा जाए तो ट्राइकोमोनास, ट्राइकोमोनास वेजिनेलिस, ट्राइकोमोनास वेजिनेलिस नामक प्रोटोजोआ से हो जाता है। और इसमें खुजली आती है, सफेद पानी भी निकलता है। उपचार के लिए आप ऑलियोमाइसिन, टेरामाइसिन आदि एंटीबायोटिक दवाओं का प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से ये STD रोग हो जाएंगे। STD रोगों में सुजाक और उपदंश बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा भी गया है। क्वेश्चन पूछते हैं STD रोगों के साथ में, जो STD रोग पूछा तो STD रोगों के साथ में पूछा जाता है कि इनसे बचने के उपाय कौन कौन से हैं। जो STD रोग होते हैं, STD रोग से बचने के उपाय बताइए, बचने के उपाय कौन कौन से हैं? STD रोग पूछा, फिर बचने के उपाय भी पूछ लेते हैं इसी में। तो एक तो आप बता सकते हैं कि अनजान व्यक्ति के साथ, अनजान व्यक्ति के साथ यौन संबंध या लैंगिक संबंध, लैंगिक संबंध ना बनाएं। अनजान व्यक्ति के साथ यौन संबंध या लैंगिक संबंध न बनाएं। और दूसरा आप बता सकते हैं अनेक व्यक्तियों के साथ, अनेक व्यक्तियों के साथ यौन संबंध न बनाएं, यौन संबंध ना बनाएं। और ऐसे ही आप बता सकते हैं रोग का लक्षण दिखने पर, रोग का लक्षण दिखने पर तुरंत डॉक्टर को दिखाएं, तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। कंडोम का प्रयोग करें, कंडोम का प्रयोग करें, जिससे जो STD रोग है, यौन संचारित रोग है, मैंने बताया था कि मैथुन के समय यौन संबंधों से फैलते हैं, तो ये नहीं फैलेंगे। और अगला आप बता सकते हैं इलाज में लापरवाही ना करें। तो ये कुछ प्रमुख उपाय हैं जिनसे STD रोगों से बचा जा सकता है या यौन संचारित रोगों से बचा जा सकता है। चलिए अब आपको बताते हैं कि इनको कैसे लिखेंगे परीक्षा में।
तो सबसे पहले सुजाक के बारे में लिखना बताते हैं।
यह जीवाणु जनित रोग है, मतलब बैक्टीरियल डिसीज है अथवा जीवाणुओं के द्वारा होने वाला रोग है सुजाक। अब पूछा जाए किस जीवाणु से होता है, तो सुजाक निसेरिया गोनोरियाई नामक जीवाणु से होता है। किस जीवाणु से? तो निसेरिया गोनोरियाई नामक जीवाणु से सुजाक रोग हो जाता है। तो सुजाक अथवा गोनोरिया का कारक कौन होगा अगर पूछा जाए, कारक क्या है? तो नर्सेरिया गोनोरियाई नामक जीवाणु है। यह जीवाणु स्त्री और पुरुष के मूत्र मार्ग में पाया जाता है। स्त्री और पुरुष दोनों के मूत्र मार्ग में मिलता है। सुजाक अथवा गोनोरिया रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में मैथुन के समय फैलता है। मतलब इस जीवाणु का जो संक्रमण है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संभोग के द्वारा फैलता है, यानी यह लैंगिक संबंधों के द्वारा फैलने वाला रोग है। इसीलिए इसे यौन संचारित रोग अथवा सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज अथवा STD कहा जाता है। शॉर्टकट में STD यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज है। STD रोगों को रजित रोग या वेनरल डिसीज भी कहते हैं। रजित रोग या वेनरल डिसीज भी STD रोगों को कहा जाता है। इस रोग में जनन तंत्र की श्लेष्मा प्रभावित होती है और उसमें घाव बन जाते हैं। जो जनन तंत्र की श्लेष्मा है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, वो प्रभावित होती है और उसमें घाव बन जाते हैं। चलिए जानते हैं इसके लक्षण कौन-कौन से होते हैं। तो पुरुषों में इस रोग के संक्रमण के फलस्वरूप मूत्र मार्ग में जलन होती है, यानी सुजाक रोग में जो मूत्र मार्ग होता है पुरुषों में, यूरेथ्रा होता है, उसमें जलन होती है और सूजन भी आ जाती है। जो शिश्न होता है, जो पेनिस होता है, शिश्न के सिरे पर पीले हरे रंग का विसर्जन दिखाई देता है। जो सिरा होता है, मुंड होता है, उस सिरे पर पीले या हरे रंग का विसर्जन दिखाई देता है, पदार्थ निकलता है वो दिखाई देता है। और मूत्र की अम्लीयता के कारण अत्यधिक जलन होती है। बाद में संक्रमण प्रोस्टेट ग्रंथि और मूत्राशय तक भी फैल जाता है। जो इसका इन्फेक्शन होता है बाद में प्रोस्टेट ग्लैंड और मूत्राशय तक पहुंच जाता है। स्त्रियों में संक्रमण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, किंतु ये वाहक का कार्य करती हैं। कहने का मतलब ये है कि स्त्रियों में इस संक्रमण का कोई प्रभाव नहीं होता है और स्त्रियां इस रोग को एक पुरुष से दूसरे पुरुष में फैलाने का कार्य करती हैं। अगर इसके उपचार की बात करें, ट्रीटमेंट की बात करें, तो रोगी को पेनिसिलिन एंटीबायोटिक से लाभ होता है।
चलिए अब उपदंश के बारे में लिखना आपको बताते हैं।
सिफिलिस रोग को उपदंश भी कहा जाता है, उपदंश या अतिशक भी कहते हैं, चाहे उपदंश कहो, चाहे अतिशक कहो, चाहे सिफिलिस कहो। यह असुरक्षित लैंगिक संबंधों के द्वारा फैलने वाला रोग है। असुरक्षित लैंगिक संबंधों कहा गया है, यानी सिफिलिस यौन संचारित रोग है अथवा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है। मतलब शॉर्टकट में कहें तो STD है, यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज। और STD रोग मैथुन के समय यौन संबंधों के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचारित होते हैं, मैथुन के समय यौन संबंधों के द्वारा। और ऐसे रोग जो सेक्स करते समय एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाते हैं, उन्हें रजित रोग भी कहा जाता है। रजित रोग या वेनरल डिसीज कहा जाता है या वेनरल रोग कहा जाता है। अब ये जो सिफिलिस है ये जीवाणुओं के द्वारा होने वाला रोग है, यानी बैक्टीरियल डिसीज होती है, जो कि ट्रेपोनेमा पैलिडम नामक जीवाणु के द्वारा होता है। यानी सिफिलिस या उपदंश रोग किस जीवाणु से होता है? तो ट्रेपोनेमा पैलिडम नामक जीवाणु के द्वारा होता है या बैक्टीरिया के द्वारा होता है। यदि इसके लक्षणों की बात करें या सिम्टम्स ऑफ सिफिलिस को देखा जाए तो पुरुष में संक्रमण के 9 से 10 दिन बाद शिश्न अथवा पेनिस पर लाल रंग के दाने दिखाई देने लगते हैं। लगभग में जब संक्रमण हो जाता है, जब इन्फेक्शन फैलता है, तो पुरुष में संक्रमण के 9 से 10 दिन बाद, लगभग में है ये, शिश्न पर यानी पेनिस पर लाल रंग के दाने दिखाई देने लगते हैं और स्त्रियों में भी लेबिया व योनि में इसी प्रकार के दाने दिखाई देते हैं। स्त्री और पुरुष दोनों में एक से छह माह बाद समस्त शरीर पर चकत्ते पड़ जाते हैं। लगभग में एक से छह माह जब हो जाता है तो समस्त शरीर पर चकत्ते पड़ जाते हैं। या कह लीजिए कि इस रोग में रोगी के जनन अंगों में घाव बन जाते हैं, घाव। और अधिक विकसित होने पर इसके बाद क्या होता है कि ये जीवाणु जो होता है हृदय, यकृत, अस्थियों यानी कि जो हमारा हार्ट होता है, जो लीवर होता है, जो बोन्स होती हैं, जो ब्रेन होता है, इनको भी प्रभावित करते हैं। मतलब ये हुआ कि जब अधिक विकसित हो जाता है तो हमारे लीवर को, ब्रेन को, बोन्स को भी संक्रमित कर देता है या संक्रमित हो जाते हैं। और रोगी को धीमा ज्वर भी रहता है, धीरे धीरे करके बुखार भी बना रहता है। और मस्तिष्क के संक्रमित होने पर शरीर को लकवा भी मार जाता है या मार सकता है। यानी जब मस्तिष्क संक्रमित हो जाता है तो शरीर में लकवा भी मार सकता है। और आपको बता दें कि इस रोग का उपचार कैसे करेंगे तो रोगी को पेनिसिलिन एंटीबायोटिक से लाभ पहुंचता है। पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक देने से या लेने से इस रोग में लाभ होता है।
लिए अब शेष बचे हुए सभी STD रोगों के बारे में आपको लिखना बता देते हैं।
फिर तीसरा है जननांगों की हर्पीस या जेनाइटल हर्पीस। तो यह हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरस के द्वारा होती है। पुरुषों में सिस्ट में अत्यधिक दर्द होता है और स्त्रियों में वल्वा और योनि में छाले बन जाते हैं और दर्द होता है। इसका कोई निश्चित उपचार नहीं है। दर्द निवारक दवाएं और लैंगिक संयम बरतना चाहिए। उपचार में एसाइक्लोविर नामक दवा से राहत मिल सकती है। फिर अगला है ट्राइकोमोनिएसिस। तो यह ट्राइकोमोनास वेजिनेलिस नामक प्रोटोजोवन से होता है। इसमें योनि में खुजली होती है और सफेद रंग का पानी निकलता है। इसके उपचार में आरियोमाइसिन, टेरामाइसिन आदि एंटीबायोटिक दवाएं प्रयोग की जाती हैं। इस रोग में स्त्री व पुरुष दोनों का उपचार एक साथ करना पड़ता है। फिर अगला है क्लेमाइडिया। ये भी STD रोग है। यह भी यौन संचारित रोग है जो क्लेमाइडिया ट्राइकोमेटिस नामक जीवाणु के द्वारा होता है, यानी जीवाणु जनित बैक्टीरियल डिसीज है ये। और कैसा है रोग? तो यौन संचारित रोग है या STD रोग है। इसके संक्रमण से नर में मूत्र मार्ग शोथ व अधिवृषण शोथ तथा स्त्रियों में गर्भाशय ग्रीवा शोथ नामक रोग उत्पन्न हो जाता है। फिर इसके इलाज में टेट्रासाइक्लिन व डीऑक्सीसाइक्लिन दवाओं का उपयोग किया जाता है, यानी क्लेमाइडिया में। फिर अगला है जनन अंग पर मस्से। तो यह रोग ह्यूमन पैपिलोमा वायरस यानी एचपीवी के संक्रमण से होता है। इसके फलस्वरूप स्त्रियों में योनि व सर्विक्स में मस्से निकल आते हैं जो कैंसर में भी बदल सकते हैं।
इसके उपचार के लिए लेजर सर्जरी व अल्फा इंटरफेरॉन दवाओं का उपयोग किया जाता है। फिर यौन संचारित रोगों के संक्रमण से बचने के उपाय, तो कौन-कौन से उपाय हैं, यानी treatment of safe from infection of sexually transmitted diseases. तो पहला है अनजान व्यक्ति से लैंगिक संबंध न बनाएं, कोई भी अनजान व्यक्ति है उससे लैंगिक संबंध न बनाएं। दूसरा है अनेक व्यक्तियों के साथ यौन संबंध न रखें। अगला है कंडोम के बिना संभोग न करें। अगला है रोग का लक्षण दिखने पर तुरंत डॉक्टर से उपचार कराएं। अगला है यौन संचारित रोग घातक भी हो सकते हैं, अतः इलाज में लापरवाही न करें। तो इस तरह से आज मैंने तीसरे चैप्टर का पहला पार्ट आपको समझाया और लिखना भी बताया। आशा है आपको समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।